आज मैं आपके लिए लेकर आया हमनों एक मास्क यानि तमाशा लीला नाटक चो लिखा है जॉन मिल्टन ने इस मास्क का नाम है A Mask Presented at Ludlow Castle 1634 लेकिन इसे कॉमनली हम कॉमस के नाम से जानते हैं इस प्ले में जॉन मिल्टन Chastity के बारे में बात करते हैं इस प्ले में एक लेडी है जो चाहती है कि वो जिन्दगी भर चेस्ट रहे यानि के इसी के उपर ये पूरा का पूरा नाटक है आपको ये नाटक जोरू पसंद आएगा और अच्छा भी लगेगा इस वीडियो को देखते हुए आपको एक बात ध्यान रखनी है कि इस प्ले में एक केरक्टर है जिसका नाम है Attendant Spirit ये एक आत्मा है और हम इंडियन्स आत्मा को हिंदी में इस त्रलिंग मानते हैं तो हम आत्मा आ रही है आत्मा केह रही है लेकिन इस आत्मा का जो जेंडर ह वह मेल है ठीक है तो आप ध्यान रखेगा हम बोलेगे कहती है कहती है लेकिन आप ध्यान रखे कि वह मेल है जो आत्मा है बाकि वह आपको फोटो से अंदाजा हो जाएगा उस चीज़का वीडियो के लास में मैंने कॉमेस से रिलेटेट कुछ सवाल की है आप उनके दीजिएगा और comment box में आप हमें बता सकते हैं उन सवालों के जवाब प्ले शुरू होता है बहुत ही classic तरह से एक spirit जन्नत से उतरती है जिसे हम the attendant spirit के नाम से जानेंगे spirit, heaven और earth के बीच का difference बताती है अटेंडन्ट spirit यह भी बताती है कि अर्थ और इंसानी शरीर एक पिंजरा है जिसमें आत्मा क्याद रहती है अटेंडन्ट spirit आगे कहती है कि उसे जोव ने भेजा है जोव ancient roman religion और mythology में king of gods है उनका दूसरा नाम जूपिटर है जोव ने spirit को उन लोगों की मदद करने को भेजा है जो इस land पर rule कर रहे है spirit का मानना है कि virtuous लोगों को protect करना उसकी जिम्मेदारी है इसके बाद spirit दावा करती है कि वह एक ऐसी कहानी सुनाएगी जिसे ना पहले कभी सुनाया गया और ना ही सुना गया कहानी शुरू होती है जब entry होती है कॉमस की कॉमस गॉड बैकस और निम्फ सिर्स का बेटा है पैकस शराब के देवता थे और सिर्स जिसे सस भी पढ़ा जाता है ध्यान रखिये का यहाँ पर आर साइलिंट भी करते हैं कुछ लोग जो सस यानि सिर्स हैं उनके पास लोगों को लॉयन, वुल्व, स्वाइन में बदलने की शक्तियां थी तो पिता जो थे कॉमस के वो तो शराब के देवता हैं और मम्मी जो हैं वो एक तरह से विच हैं कॉमस के पास अपने माबाब के दिये गिफ्ट्स हैं वो लालच और पाप का सिंबल है कॉमस के पास ऐसी शक्तियां हैं जिनसे वो एक पोशन पिलाकर लोगों को करप्ट करके उन्हें अपना गुलाम बना लेता था जो जानवरों की तरह कॉमस का हर ओर्डर मानते थे कॉमस का करक्टर पैरडाइस लॉस्ट के सैटन के करक्टर से बहुत मेल खाता है कॉमस चालाख है और बहुत डिजाइरियस है वो ट्रावलर्स को धोका देकर उन्हें वाइल्ड एनिमल्स में चेंज कर देता है जब कोई ट्रावलर उसकी ड्रिंक पीने को तयार हो जाए तो कॉमस कहता है कि रात का इस्तमाल सोने के लिए नहीं बलकि अपनी डिजाइर्स को पूरा करने के लिए करना चाहिए उसे कदमों की आहट सुनाई देती है वो कदमों की आहट सुन कर कहता है कि इस तरफ जो आ रहा है वो एक कुवारी लड़की है वो अपना रूप बदल कर एक सिंपल गाउं वाला बन जाता है ताकि लड़की का ट्रस्ट जीत सके वो जो कुवारी लड़की आ रही है हम उसे पले में सिंपल दल लेडी बोलेंगे लेडी अपने भाईयों से बिछड गई है तब ही उसका सामना कॉमस से होता है कॉमस ने इस वक्त एक कॉमन मैन का रूप धारन किया हुआ है कॉमस कहता है कि वो उसके भाईयों को ढूनने में मदद कर सकता है क्योंकि वो जंगल को अच्छे से जानता है जंगल में ही लेडी अपने भाईयों से बिछडी है lady commerce के पीछे पीछे चल पड़ती है lady royal family की member है और almost उसके पास supernatural protection है जो उसकी chastity की रक्षा करती है यानि उसके सतीत्व की, उसकी इज़त की यही supernatural protection उसे invisible attendant spirit देखने के काबिल भी बनती है lady की purity ही commerce को attract करती है और वो ठान लेता है कि वो उसे corrupt जरूर करेगा उससे पाप जरूर करवाएगा उसके बाद lady के दोनों भाईयों की entry होती है जो बताते हैं कि वो अपनी बहन से कैसे अलग हुए तीनों भाई बहन अपने पिता के kingdom की तरफ जा रहे थे तब ही वो जंगल से गुजरे lady बहुत थक गई थी इसलिए वो आराम करने को रुप गई दोनों भाई खाने के लिए बेर लेने चले गई अचानक से जो तारे और चांद आसमान को चमकाई होए थे उन्हें बादलों ने ढख लिया दोनों भाई अपनी बहन को नहीं ढून पाए दोनों भाईयों को अपनी बहन की चिंता हुने लगी उन्हें एहसास था उनकी बहन के इज़त और चेस्टिटी खत्रे में है चोटा भाई ज्यादा वरीर रहता है लेकिन बड़े भाई को यकीन है कि उसकी बहन की हमेशा चेस्ट रहने की डिजायर उसे बचा लेगी उसके वर्चियूज उसकी रक्षा करेंगे और कुछ नहीं होगा छोटा भाई जल्द ही डाउट करने लगता है और जल्द ही डर भी जाता है ज्यादा तर ये गलत होता है और इग्नोरंट है बड़ा भाई इसे चेस्टिटी और फिलासफी के बारे में नौलेज देता है उसे इसे ओडियन्स को भी नौलेज मिलती है दोनों भाईयों की बातचीत इंटरप्ट हो जाती है जब अटेंडेंट इस्पिरिट एक शैफ़र्ड यानि चर्वाहे के भेश में उनके पास आती है वो अपना नाम थायरसिस बताता है चर्वाहा उनसे पूछता है कि उनकी बहन कहा है तब वो बताते हैं कि वो उनसे बिछड गई है अटेंडेंडेंड इस्पिरिट यानि चर्वाहा थायरसिस दोनों भाईयों को कॉमस के बारे में बताता है कि कैसे वो मासुम लोगों को अपने जाल में फसा लेता है चर्वाहा उनकी मदद करने का भरोसा दिलाता है और वो लेडी की खोज में निकल बढ़ते हैं वही दूसरे तरफ लेडी कॉमस के महल में पहुच जाती है जहां कॉमस उसे एक जादूई कुर्ष्टी पर बैठा कर उसे लालच देता है कि उसकी वो ड्रिंक पी ले उसके हाथ में एक कफ होता है जिसमें मैजिक ड्रिंक होती है उसे कॉमस के महल में रानी बनने का लालच दिया जाता है लेकिन वो चेस्ट रहने का डिसाइड करती है वो प्रूफ करती है कि वो अपनी earthly और sexual desires को control कर सकती है commerce लगतार उसे मनाने की कोशिश करता है वो उससे कहता है कि तुम अपनी खूबसूर्ती waste कर रही हो sexuality को deny करके लेकिन लेडी फिर कहती है कि वो chaste and moral रहना चाती है दोने भाई और spirit वहां आते हैं और commerce को हरा कर भगा देते हैं लेडी अभी भी जादू कुर्सी पर बंधी होती है attendant spirit एक अपसारा निम्व जिसका नाम सबरीना है उनको बुलाता है जो commerce के कर्स को undo कर देती है क्योंकि लेडी अभी भी चेस्ट है वो लेडी के breast, fingers, lips और chair पर पवित्र पानी की बोचार करके कर्स को हटा देती हैं और गायब हो जाती है प्ले के end में भाई और लेडी अपने parents के महल में सेफली पहुच जाते हैं जहां वो celebrate करते हैं So I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गई है और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह से वीडियो बनाता रहूं तो आप मुझे पैटरों कर सकते हैं Thank you झाल मुझे पैटरों कर सकते हैं झाल झाल कर और एक बाद समें मुझे जई मुझे पैटरों कर से थे इसारा कर सो अभर बनाता है जप pagar कर सो enable कर सम्समें कर सकते हैं कर स्कततिक नत दोará तो इसी टूँन कर सकते हैं मुझे पर्फमराand प्यूभ पर झाल झाल झाल